स्वागत है मित्रों, आज मई महीने का पहला रविवार है और मई महीने के पहले रविवार को World Laughter Day के नाम से मनाया जाता है। तो मुझे ये सूचना ट्विटर के माध्यम से मिली, चूँकि मैं ट्विटर स्क्रॉल कर रहा था तो मैंने देखा कि क्यों ना इसके ऊपर कुछ बात की जाए। तो कुछ महापुरुषों ने जैसा कहा है कि a day without laughter is a day wasted, मतलब अगर हिंदी में इसको अनुवाद करें तो कोई दिन जो कि आपका बीत रहा है जिसमें आपने हंसा नहीं, मुस्कुराया नहीं, वो दिन एक तरह से आपने अपने जीवन का बर्बाद कर दिया। तो इस साल का जो थीम है World Laughter Day का, वो है हास्य के माध्यम से विश्व शांति। आपको जैसा पता होगा कि विश्व में चारों तरफ मार काट मची हुई है और एक तरह से पूरा विश्व एक दूसरे से उलझा हुआ है। तो इस परिप्रेक्ष्य में मुझे लगता है कि ये थीम अच्छी है और हमें, हम सबको मिलके अपने आसपास प्रयास करना चाहिए कि सबके जीवन में शांति बनी रहे। तो आज के दिन मैं आपके लिए कुछ दो तीन छोटे-छोटे हल्के फुल्के चुटकुले या मजाक के पल साझा करना चाहता हूँ, क्योंकि आज World Laughter Day है तो आज आप भी हंसें मेरे साथ। तो इसमें मैं कुछ ऐसे इंसिडेंट्स का डिस्कशन करूँगा जो कि रियल लाइफ पे बेस्ड है। तो जो पहला इंसिडेंस मैं डिस्कस करना चाहता हूँ, इंसिडेंस नहीं इंसिडेंट, एक्चुअली इंसिडेंस एक हम मैथमेटिक्स में मैट्रिक्स के नाम से एक कॉन्सेप्ट पढ़ाते हैं, तो इसलिए और कई बार अंग्रेजी के शब्दों के उच्चारण में गलतियाँ हो भी जाती हैं, तो ये इंसिडेंट की बात मैं करना चाह रहा हूँ। तो हुआ ये कि एक दिन अचानक मैं जब काम से वापस लौट रहा था, पाँच बजे के बाद का समय था, तो मुझे एक कॉल आया एक बच्चे का, एक जल्दीबाजी वाली आवाज़ में कि आ, सर कल मेरा एक एग्ज़ाम है। मुझे नहीं पता कि बच्चे को नंबर कहाँ से मिला, पर उसने मुझे कॉल किया कि सर मेरा कल एग्ज़ाम है, तो मुझे कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स के बारे में बता दीजिए। उसने कोर्स कोड की बात की, तो मैंने उससे बोला कि दो ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। बच्चा बिल्कुल खुश हो गया कि चलो सर ने तो कुछ अच्छी चीज़ बताई कि दो ही महत्वपूर्ण टॉपिक है। तो उसने बोला कि सर क्या महत्वपूर्ण है? तो आ, मैंने उससे बोला कि आप अगर देखो तो पूरा सिलेबस सिक्स यूनिट्स के अंदर है और उसको दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है, एक होता है मिड टर्म के पहले का, एक होता है मिड टर्म के बाद का। तो जो मिड टर्म के पहले है वो तीन यूनिट है और मिड टर्म के बाद जो है वो तीन यूनिट है। तो मैंने उससे कहा कि आपको दो ही चीज़ें पढ़नी है, मिड टर्म के पहले जो तीन यूनिट है वो पढ़ लो और मिड टर्म के बाद जो तीन यूनिट है वो पढ़ लो। इसको सुनते ही बच्चे ने आवाज़ काट दी। मुझे बैकग्राउंड में कुछ ऐसी आवाज़ें आईं जिसको मैं इस <laughs> वीडियो पे नहीं बोल सकता, पर ये भी एक घटना थी जो कि <laughs> काफ़ी बाद में मैं इसको सोच के काफ़ी देर तक हंसता रहा। तो आप भी हंसे। <laughs> है कि नहीं? जो दूसरी घटना है वो कुछ इस तरह है, ये भी एक रियल लाइफ इंसिडेंट पे ही है कि एक बार कई बार अक्सर ऐसा होता है कि हम हमारे पास बच्चे आते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि मुझे आज अटेंडेंस मिल जाएगी क्या, मैं किसी कारण से क्लास नहीं लगाना चाहता हूँ। और जैसा कि एज ए रूल मैं कभी ऐसा करता नहीं। तो एक बार एक बच्चा आया, उसने मुझसे रिक्वेस्ट करते हुए कहा कि सर आज अटेंडेंस लगा दोगे? तो मैंने कहा लगा दूँगा। अगले दिन वो बच्चा दोबारा आया, बोला सर आपने तो एबसेंट कर दिया। <laughs> तो मैंने बोला कि मैंने तो ये बोला था कि मैं अटेंडेंस लगा दूँगा, मैंने ये कहाँ बोला कि मैं प्रेजेंट लगा दूँगा। इस बात पे भी जो उसके चेहरे पे भाव आए उसको देख के और उसको मन में सोच के मैं काफ़ी देर तक हंसता रहा। <laughs> तो आप भी हंसे। <laughs> एक और तीसरी जो बात मैं करना चाहता हूँ, ये चुटकुला मैं अक्सर सुनाता हूँ अपनी क्लासेस में भी। तो कई बार जब खासकर जो लड़कियाँ हैं वो आपस में बातचीत कर रही होती हैं तो उस परिप्रेक्ष्य में मैं ये चुटकुला सुनाता हूँ। तो चुटकुला कुछ इस तरह है कि तीन दोस्त आपस में एक शर्त लगा रहे थे कि जो भी सबसे बड़ा जोक बोलेगा या जो सबसे बड़ी ऐसी बात बोलेगा जिसको विश्वास करना मुश्किल हो, तो वो ये जो गेम है वो जीत जाएगा। तो एक बच्चे ने बोला कि मैं कल बाज़ार गया था और उसमें मैंने चालीस फीट लंबा आदमी देखा। तो सबने बोला कि ठीक है, अच्छा है, पर इतना अनइमेजिनेबल, मतलब इतना ऐसा नहीं है कि इसको आप नहीं हो सकता, हो सकता है, that that may be possible. तो दूसरे ने कहा कि आ, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि जो अगली बार आईपीएल होगा वो आरसीबी जीतेगी। तो इस पे भी लोग थोड़े बहुत देर तक बोले कि हाँ ठीक है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, जीत सकती है आईपीएल आरपी आरसीबी भी। आरसीबी के फ़ैन हो सकता है नाराज़ हो जाए इस बात से, पर ठीक है। तीसरे ने जो बात बोली वो महत्वपूर्ण थी। उसने कहा कि मैं कल एक मेले में गया था और एक जगह पे मैंने देखा कि दस औरतें एक साथ बैठी हुई हैं और दसों के दसों चुप हैं। तो इस बात पे उस व्यक्ति को जिसने ये चुटकुला सुनाया और जिसने ये बात कहा, उसको वो अवार्ड दिया गया क्योंकि वो गेम वो जीत गया था। <laughs> है कि नहीं? तो आ, मुझे आशा है कि ये जो बात हमने की उससे आपका भी आपके चेहरे पे भी एक खुशी आई होगी, आप भी हंसे होंगे। आप इसको साझा करें और अपने आसपास खुशियाँ फैलाएं। हंसी जो है जीवन का एक महत्वपूर्ण अंग है और अगर आप हंसते नहीं हैं और दूसरों को हंसाते नहीं हैं तो ज़रूर आप कुछ गलत कर रहे हैं। तो आपके आसपास जो भी लोग हैं उनके साथ हंसिए, खुल के हंसिए, हंसाइए भी। और सबसे अच्छी बात होती है कि अपने आप पर भी हंसना सीखिए, क्योंकि अगर आप अपने आप पे हंस सकते हैं तो वो सबसे अच्छी बात होती है। धन्यवाद। आशा है आपका दिन शुभ हो।